सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं जी आपके अपने चैनल yadav dairy farm पे। मैं आपका अपना मंजीत यादव आज फिर से किसान साथियों का हार्दिक स्वागत करता हूं एक नई वीडियो के साथ। प्रयास रहता है पशुपालक भाइयों को अच्छा पशुधन अपनी वीडियोज़ के जरिए दिखाएं, उसी प्रयास में आज फिर से एक काफ़ी शानदार मिल्क लाइन की जोटी लेके आए हैं। डिटेल से जानकारी दें उससे पहले जितने भी किसान साथी जुड़े हैं जी, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि जो भी नई वीडियो लेके आएँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। जो भाई फेसबुक पेज पे देख पा रहे हैं वो पेज को लाइक करें ताकि वहां भी रेगुलर वीडियोस हैं वो आप तक पहुंचती रहें। आज की वीडियो एक ऐसे पशुपालक हैं जो शायद सोशल मीडिया पे इससे पहले कभी भी किसी भी वीडियो में आपको देखने को नहीं मिले हैं, लेकिन पशुधन सबसे ज़्यादा पशु बेचने वाले कहेंगे हम, और अच्छा पशुधन समय समय पे पशुपालकों को जो है लोकल जो रूटीन की बिक्री में प्रोवाइड करवाते हैं। तो आज की वीडियो लेके आ रहे हैं जी Dhanunda गांव से, डिस्ट्रिक्ट महेंद्रगढ़ में अटेली से बिल्कुल सटा हुआ गांव। दो भाई हैं, युवा साथी इंद्रपाल और एक भाई का नाम रमेश है। वैसे कालिया धोलिया की जोड़ी दोनों भाइयों के नाम से मशहूर है। इन भाइयों के फार्म से ये वीडियो की क्लिप भाई ने भेजी है, क्योंकि जिस टाइम पे इन्होंने फ़ोन किया हम बाहर थे, नहीं पहुंच पाए। तो आज इनके फार्म से वीडियो है जी। इनके फार्म पे ये जोटी पहले ब्यांत में चार दांत में इसने 22-23 किलो दूध निकाला था। अब की बार दूसरी बार काविंग की थी, आठवें दांत जो निकाल रही थी, और इन्होंने ये पशुधन जो है सेल किया था। उसके बाद भाई ने क्लिप भेजी कि हमारी जोटी की एक क्लिप आप सोशल मीडिया पे शेयर करें, क्योंकि अच्छी खासी रकम जो इन्होंने पशुधन बेच के जिस किसान से ली है, जिस पशुपालक से ली है, उसने दी। और अच्छा पशुधन ये देख सकते हैं, गांव के गणमान्य लगभग 20 25 30 आदमी होंगे वहां पे मौजूद। इन्होंने दूसरे ब्यांत की जोटी अपने फार्म से बेच के निमराना में कोई भाई रागनी गायक है उसने खरीदी थी। खाली होती हुई जोटी 15 किलो दूध कांटे के तोल से उठी है और पूरे मैं कहूँगा हम नहीं पहुँच पाए, फिर भी आपके साथ साझा कर रहे हैं। अभी प्रेजेंट की जो रिपोर्ट है जोटी की, काफ़ी टाइम से बोल रहे थे वीडियो डालें, लेकिन रेगुलर वीडियो डल रही थी। तो आज मन हुआ कि एक अच्छे पशुपालक को सामने लेके आने में कोई आ, मैं कहूँगा हमारी तरफ से प्रयास है वो कभी पीछे नहीं रहे। तो ये इनके फार्म से गई है। अभी मौके पे दूध जो है अगले किसान जिस भाई के घर पे गई है वहाँ की रिपोर्ट भी है। कुछ क्लिप प्रेग्नेंट की हैं, कुछ बच्चा देने के बाद की हैं। तो अभी वहाँ पे लगभग 26-27 किलो दूध पे चल रही है। अगर अच्छी और भी उम्मीदें हैं इनको अभी, क्योंकि पूरा पीक जब पशु है डेढ़ से दो महीने पे लेता है तो मिल्किंग करवाएंगे वहाँ से। इन्होंने ये पशुधन इनके फार्म से नौ लाख इकहत्तर हज़ार रुपये में झोटी को सेल किया है। ये भाई की फ़ोन पे कमिटमेंट मेरे को थी और जो है दूध भी है झोटी में, ब्यूटी भी है। प्रेग्नेंट झोटी को हमने देखा था तब टाइम काफ़ी ज़्यादा था, साइज़ बहुत बड़ा है जी। वीडियो जो पशुपालक रूटीन से बनाता है जैसे वो एक अलग चीज़ है, लेकिन भाई ने जो एक क्लिप हमें भेजी है आपके साथ साझा कर रहे हैं। देखिए जी, सामने आप देख पा रहे हैं जितने भी गणमान्य आसपास के इलाके से गांव के जो अच्छे पशु पालक हैं, अच्छे पशुओं के शौकीन हैं, वो भाई इनके पास पहुंचे और पशु जो है बिक्री का इनका काम है। रूटीन से इनके पास पशुधन आपको कोई भी भाई अगर देखना चाहता है, वहाँ पे जाके मिलना चाहता है, वहाँ इनका मोबाइल नंबर भी देंगे, वो देख भी सकता है, इनसे मिल भी सकता है, पशु भी खरीद सकता है। यहाँ पे आप झोटी को देख पा रहे हैं, ये क्लिप थोड़ी क्लियर भाई ने बनाई है प्रेग्नेंट की। बिल्कुल छोटा सींग है, फुल साइज की पीठ पुट्ठा काफ़ी चौड़ा, टाइट अडर के पशु। मैं हर बार एक पशुपालकों को बताता हूँ कि टाइट अडर के पशु दूध निकालने में ज़्यादा सक्षम हैं और काफ़ी जो पशु हैं इनके पास से पहले भी और भी नामी पशुपालक लेके गए हैं, लेकिन अब की बार जो इन्होंने झोटी बेची, फ़ोन पर्सनली दो तीन बार भाई का आया, इंद्रपाल भाई हैं जो उनका, तो ये वीडियो आपके साथ साझा कर रहे हैं जी। नौ लाख इकहत्तर हज़ार रुपये में ये पशुधन बिका। खरीदने वाले पशुपालक को भी हम बधाई देते हैं और जिनके पास से बिका है उन भाइयों को भी हम कहेंगे कि ऐसे ही अच्छे अच्छे पशु तैयार करते रहें समय समय पे। और जो है ऐसे पशुपालक सोशल मीडिया पे जो नहीं आए हैं बहुत सारे हैं, तो प्रयास करें कि अच्छे पशु तैयार करें, अच्छी ब्रीड पे काम करें, अच्छा सीमन यूज़ करें ताकि किसान की आय जो है बढ़े। क्योंकि खेती के बाद हरियाणा में तो मान के इनकम का जो सिस्टम है दूसरा वो Murrha पशुधन है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। सभी भाई जुड़े, सभी का धन्यवाद, सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।